बात दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की, जो ईडी को एक बार फिर से उनके समन पर हाजिर नहीं हुए हैं, जिसके जवाब में उन्होंने केजरीवाल ने कहा है कि वो ईडी के गैर कानूनी समन को नहीं मानते हैं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि ये समन राजनीति से प्रेरित है, ऐसे में इस समन को वापस लिया जाना चाहिए क्योंकि मैंने अपना जीवन ईमानदारी और पारदर्शिता से जिया है, मेरे पास छिपाने जैसा कुछ नहीं है। इसके अलावा आज जहां केजरीवाल को ईडी के सामने पेश होना था, वहां फिलहाल वो विपासना के लिए निकल चुके हैं। और इससे पहले केजरीवाल को ईडी को 2 नवंबर को भी सम्मन भेजकर ईडी ने पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन तब भी वो नहीं गए थे और अब भी वो विपासना के लिए चले गए, ईडी के सम्मन पर जवाब देने के लिए नहीं गए, जिस पर बीजेपी के प्रवक्ता sambitpatra ने arvind kejriwal पर निशाना साधा और कहा कि कब तक आखिरकार वो भागेंगे, कानून के हाथ लंबे होते हैं। साथ ही ये भी कहा कि विपासना बहाना नहीं चलेगा।
वो विपासना के लिए जा रहे हैं, इसलिए ईडी की इतनी हिम्मत कि आप मुझे पूछताछ के लिए बुला ले। वाह arvind kejriwal जी, आप कभी चुनाव के लिए जाएंगे, आप कभी दिवाली मनाएंगे, आज आप विपासना के लिए जाएंगे और इस कारण से आप गवर्नेंस में भाग नहीं लेंगे और आप अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भाग नहीं लेंगे, रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागेंगे। जनप्रतिनिधि का कर्तव्य है कि यदि उसने घोटाला किया है और देश की सेंट्रल एजेंसी उसे बुलाती है तो उसे वहां जाना पड़ेगा, प्रश्नों का उत्तर देना पड़ेगा। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, यहां विपासना के पीछे छुपने की कोशिश arvind kejriwal कर रहे हैं। कुशासना और विपासना साथ-साथ कभी नहीं चल सकता है। यदि आपने कुशासना किया है तो बाद में जेलासना होगा ही होगा।